नमस्कार दोस्तों, modern history के सीरीज़ में आज हम लोग लखनऊ पैक्ट पढ़ेंगे और साथ में होम रूल को देखेंगे। यह दोनों टॉपिक जो है modern history में या फ्रीडम स्ट्रगल को समझने में बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही अगर आप एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो यहाँ से क्वेश्चन हमेशा ही पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और इसकी महत्ता तब बढ़ जाती है जब आपको अगर फ्रीडम स्ट्रगल समझना हो तो इन दोनों टॉपिक को समझना बहुत ज़रूरी होगा, क्योंकि यह जो टॉपिक है एक ऐसा पॉइंट क्रिएट करेगा, एक ऐसा टर्निंग पॉइंट बनेगा जहाँ पे 1907 में हमने देखा था कि विभाजन होता है आईएनसी का, और यहाँ पे हम 1916 में देखेंगे कि एक तरफ से जहाँ मॉडरेट आते हैं, एक्सट्रीमिस्ट आते हैं, और इंडियन नेशनल कांग्रेस के लोग और मुस्लिम लीग, मतलब चार जो एक धड़ हैं कह सकते हैं, उसमें चार जो बिखर गए हैं पार्टी के रूप में, चारों लोग एक मंच पे आते हैं। और यहाँ से हम देखेंगे आंदोलन एक नए तरीका से चलेगा, जो जोश और उत्साह लोगों के बीच में कम हो गया है, जो राष्ट्रवाद की भावना देश में आ, कम हो रही है, उसको एक नया दिशा मिलेगा। तो यह 1916 का जो टाइम है इंडियन नेशनल के हिस्ट्री में, इंडियन नेशनल हिस्ट्री में अगर हम कहें तो फ्रीडम मूवमेंट के टाइम का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है और यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में खूब आता है और समझने के दृष्टिकोण से भी यह टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं, लखनऊ पैक्ट को देख लेते हैं। थोड़ा सा एक टॉपिक पे मैं बात करना चाहता हूँ। एक गदर आंदोलन हुआ था। गदर आंदोलन होता है 1913-14 के टाइम में। सोहन सिंह भकना और लाला हरदयाल वगैरह इन इसकी स्थापना करेंगे अमेरिका में। इस टॉपिक को हम अभी स्किप कर रहे हैं क्योंकि एक टॉपिक है क्रांतिकारी आंदोलन, वो अगर हम करेंगे, एक टॉपिक है क्रांतिकारी आंदोलन, इस टॉपिक में हम इसको क्लब करके साथ में देख लेंगे। इसमें हम देखेंगे कि भारत के अंदर जो क्रांतिकारी आंदोलन हो रहे हैं और भारत के बाहर जो हो रहे हैं, इसमें हम डिटेल में जितने क्रांतिकारी आंदोलन है उसमें इसको करेंगे, तो इसी में क्लब करके हम गदर आंदोलन को देखेंगे। इसलिए हमने इस टॉपिक को अभी स्किप कर दिया है। तो आप ऐसा मत सोचें कि हम इस टॉपिक को छोड़ दिए, हमको पूरा याद है। इसको हम एक दो लेक्चर के बाद क्रांतिकारी आंदोलन में क्लब करके पढ़ेंगे। तो चलिए हम आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं और देखते हैं लखनऊ पैक्ट क्या है, कैसे है, इसमें कौन-कौन से कारण हैं जो लखनऊ पैक्ट को इम्पोर्टेंट बनाता है, इसकी कमियां कहाँ हैं, इसकी समीक्षा करेंगे और एक निष्कर्ष हम निकालेंगे कि अगर आप आंसर में इस पॉइंट को लिखना हो तो कैसे आंसर लिखेंगे, हम इसको भी बताएंगे। देखिए इसके बारे में कुछ फैक्ट है। इसको लखनऊ पैक्ट कहा जाता है क्योंकि यह जो समिट हुआ है, जो सेशन हुआ है, मतलब जो बैठक हुआ है, यह लखनऊ में हुआ है, 1916 में होता है, इसीलिए इसे लखनऊ पैक्ट कहा जाता है। ठीक है, इस पैक्ट में सबसे खासियत है कि इसमें दो एग्रीमेंट होगा, हम उसको भी आगे देखेंगे। अगर इसके प्रेसिडेंट की बात करें तो इसके प्रेसिडेंट हैं, एग्जाम में कई बार यह पूछा गया है, यह 1916 में होगा और इसकी अध्यक्षता करते हैं अंबिका चरण मजूमदार। देखिए एग्जाम में कई बार एसी मजूमदार भी लिखा रहता है, तो एसी मजूमदार से अंबिका चरण मजूमदार कई बार कंफ्यूज ना करेंगे। एक बार एक लड़का ऐसा कंफ्यूज हो गया था तो मुझे पता है, मैंने बता दिया, तो एक गलती आप दोबारा ना करेंगे। एसी मजूमदार और अंबिका चरण मजूमदार एक ही है। दूसरा अगर हम बात करें तो यह किस लिए फेमस है, इसमें हम देखते हैं दो समझौता होगा, मतलब एग्रीमेंट होगा, दो समझौता होगा। पहला होगा एक उदारवादी और उग्रवादी के बीच में, मतलब मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट के बीच में होगा। और यह किसके, इसको कौन कराएगा, एनी बेसेंट। एनी बेसेंट के मतलब उपलब्धि से ये दोनों मिलेंगे। और दूसरा जो एग्रीमेंट होगा, दूसरा एग्रीमेंट होगा कांग्रेस प्लस मुस्लिम लीग। देखिए आपको थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन हो रहा होगा, मैं उसको क्लियर कर देता हूँ। इसके, इसको दोनों को मिलाने में किसका योगदान होगा, इसको दोनों को मिलाने में योगदान होगा जिन्ना और तिलक, बाल गंगाधर तिलक। देखिए मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ, घबराइए मत। हमने देखा है यहाँ पे कि आ, उदारवादी और उग्रवादी जो मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट हैं, ये दोनों 1907 में जब सूरत स्प्लिट होता है तो ये दोनों अलग अलग हो जाते हैं। लेकिन जब दोनों अलग होते हैं तब इनको एहसास होता है कि हम दोनों की शक्ति कमज़ोर हो गई है। मॉडरेट जो क्या करते हैं, मॉडरेट एक ऑल इंडिया लेवल पे कांग्रेस पार्टी बनाए हैं जो एक मंच प्रदान करते हैं, और एक्सट्रीमिस्ट क्या करते हैं, एक्सट्रीमिस्ट उस पर आके भाषण देते हैं, उससे जुड़ते हैं उस पार्टी से, तो इतने ओजस्वी भाषण देते हैं कि लोगों के बीच में उनकी एक अलग छाप रह जाती है और राष्ट्रवाद जगाने में इनका बहुत योगदान है। तो लोगों को एक मतलब अपने आंदोलन में खींचने में और नेशनल मूवमेंट में राष्ट्रवाद जगाने में इन दोनों का अपना अपना महत्व है। मंच प्रदान करता है मॉडरेट और उस मंच को पब्लिक तक पहुंचाने का काम करता है एक्सट्रीमिस्ट। ठीक है, तो इन जब यह दोनों अलग हो जाते हैं तो देखिए मॉडरेट के पास तो उतनी पहुंच नहीं है कि गांव के लोगों तक पहुंचे, क्योंकि इनकी पहुंच जितनी गांव तक है उससे ज़्यादा पहुंच इनकी लंदन पे है, लंदन तक है। गोखले को हमने बताया था कि जब उन्नीस सौ पाँच छः में जब लंदन में इलेक्शन हो रहा है तो वहाँ पे जाके कैंप करते हैं, वहाँ पे जाके आंदोलन करते हैं, लोगों को सुनाते हैं। तो मॉडरेट के लिए लंदन में अपनी बात को कहना आसान था बनिस्पत कि यहाँ के गाँव को लोगों को समझाना। और जो एक्सट्रीमिस्ट थे ये लोगों को गांव के लोगों को समझाने में, भारतीय लोगों को समझाने में महारत हासिल था। बहुत ओजस्वी भाषण देते थे, बहुत बेहतरीन भाषण देते थे। और इनकी लेखन क्षमता जो थी, तिलक और लाला लाजपत राय जो लेखनी लिखते थे, आर्टिकल लिखते थे, तो लोगों को एकदम दिलों में पहुंचा देते थे अपनी बातों को। और बहुत मतलब।
तन्मयता से भाषण देते थे, एक ओजस्वी भाषण देते थे, तो लोग इनसे जुड़ने का प्रयास करते थे। लेकिन जब दोनों अलग-अलग हो जाते हैं तो मॉडरेट को एक मंच नहीं मिलता है और उदारवादी के पास, मॉडरेट के पास मंच है तो इनको गांवों तक पहुंच नहीं मिलती है, लोग इनसे ज़्यादा जुड़ नहीं पाते हैं। अब इनको एहसास होता है कि हम जो अलग हो गए हैं, कहीं ना कहीं हमारी ये कमियां हैं जो नेशनल मूवमेंट को कमज़ोर कर रहा है और लोगों के बीच में एक निराशा जग रहा है। तो इन दोनों को 1916 में मिलाने में सबसे बड़ा योगदान रहा एनी बेसेंट को। यह एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि 1916 में जब लखनऊ सेशन हुआ तो मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट को मिलाने में किसका योगदान था, तो आप याद रखेंगे एनी बेसेंट का योगदान था। ठीक है, अब वही बात हम करते हैं, कांग्रेस और मुस्लिम लीग ये भी इस समय एक मंच पे आ जाती है। देखिए कांग्रेस तो कमज़ोर हो ही गई है, क्योंकि 1907 का जब सूरत स्प्लिट हुआ है तो मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट अलग-अलग हो गए हैं, कांग्रेस कमज़ोर हो गई है। फिर से कांग्रेस के जो मुस्लिम लीडर हैं वो चले गए हैं, मुस्लिम लीग बना लिए हैं, तो मुस्लिम लीग अलग पार्टी हो गई है और कांग्रेस अलग पार्टी हो गई है। मुस्लिम लीग 1905 में जब बंगाल विभाजन होता है तब ये मुस्लिम लीग खुश है, इसको लगता है कि हम मुस्लिम लीग की स्थापना कर लिए, अब मुसलमानों का हम प्रतिनिधित्व करेंगे, और अंग्रेज शुरुआत में समर्थन करते हैं, इस टाइप से ट्रीट करते हैं कि हम आ, समर्थक हैं और मुस्लिम हितैषी हैं। लेकिन कुछ ऐसी घटनाएं होंगी, जैसे दो तीन घटनाएं हैं, मैं इसको बता देता हूँ। एक तो घटना होगा आपको जब फर्स्ट वर्ल्ड वार चलेगा, फर्स्ट वर्ल्ड वार चलेगा तो एक साइड से ब्रिटेन लड़ेगा और दूसरे साइड से टर्की लड़ेगा। टर्की का जो खलीफा है उसको पूरे दुनिया का जो मुस्लिम है उसको अपना नेता मानता है। लेकिन जब फर्स्ट वर्ल्ड वार होगा तो एक तरफ ब्रिटेन लड़ेगा और इसके अपोजिट में लड़ेगा टर्की, और टर्की का नेतृत्व करेगा इसका खलीफा। तब मुसलमानों को लगेगा कि जो अंग्रेज़ हमारे यहाँ हितैषी बनते हैं भारत में, लेकिन देख रहे हैं कि दुनिया में टर्की के साथ लड़ रहे हैं, तो इनको लगेगा कि हमारे साथ कहीं ना कहीं छलावा हो गया है। तो इससे मुस्लिम लीग का अपना जो आ, मतलब अपना सोच था कि अंग्रेज़ हमारे सपोर्ट में है, यह उनका भ्रम टूटेगा। दूसरी बात ये देखेंगे कि जो बंगाल विभाजन हुआ था, बंगाल विभाजन भी उन्नीस सौ ग्यारह में कैंसिल हो जाएगा, तब इनको पूरा एहसास हो जाएगा कि जो अंग्रेज़ों की बंगाल विभाजन की नीति थी, पार्टीशन का जो पॉलिसी था इनका, वो पूरा ही मतलब फूट डालो राज करो कहते डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी थी और हिंदू मुस्लिम एकता को भंग करने का था। यह बात मुस्लिम लीग को समझ में आ जाएगा।
तब मुस्लिम लीग क्या करेगा कि सोचेगा कि नहीं, हमको अब अलग अलग रहने में फ़ायदा नहीं है, हमको एक मंच पे आकर लड़ना है, हमको भारत, भारतीय बन के लड़ना है और हिंदू मुस्लिम यूनिटी के साथ लड़ना है। तब इस टाइम हम देखेंगे इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग जो दोनों अलग अलग पार्टियां थी, ये दोनों 1916 में एक मंच पे आ जाएंगी और इन दोनों को मिलाने में सबसे बड़ा योगदान होगा जिन्ना का और बाल गंगाधर तिलक का। ठीक है, जिन्ना पहले कांग्रेस के लीडर आते हैं, फिर देखेंगे मुस्लिम लीग के भी लीडर आते हैं, तो इनकी पकड़ दोनों में बढ़िया है, मुस्लिम लीग हो या कांग्रेस हो, तो यही सबसे बड़े इसमें रोल अदा करेंगे। और जिन्ना को, जिन्ना कांग्रेस और मुस्लिम लीग को जब मिलाएंगे तो इनको सरोजनी नायडू, सरोजनी नायडू इनको एकता का राजदूत, मतलब इनको एम्बेसडर बोलेंगी, यूनिटी का एम्बेसडर इनको बोला जाएगा। यह एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आता है, आप इसको याद रखेंगे कि 1916 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग को मिलाने में जिन्ना को के योगदान को सरोजिनी नायडू ने क्या कहा है, या सरोजनी एकता का राजदूत जिन्ना को किसने कहा है, यह एग्जाम में आता है। हालांकि तिलक का भी योगदान था, लेकिन सरोजिनी नायडू ने जिन्ना को एकता का राजदूत कहा है, तो आप इससे याद रखेंगे। ठीक है, तो ये कारण था, इसी के चलते हम देखते हैं कि उदारवादी, मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट, कांग्रेस और मुस्लिम लीग सभी जो हैं एक मंच पे 1916 में आते हैं। और यह सेशन जो 1916 का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद से हम देखते हैं कि 1916 के सेशन के बाद से 1916 से 22 यह जो टाइम है, यहाँ तक इंडियन नेशनल कांग्रेस और लीग मतलब मुस्लिम लीग का, इन दोनों के बीच में बहुत संबंध अच्छा रहेगा, कोई भेदभाव मतलब कोई बिखराव नहीं होगा, टकराव नहीं होगा। इन चारों पार्टी के जो लोग हैं, मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट का भी ठीक होगा। जब आएगा गांधी का जब आंदोलन होगा 1921 में और आंदोलन को गांधी जब वापस लेंगे तो यहीं पे सारे नेताओं में एक एक बार हम फिर फूट देखेंगे। लेकिन 16 से 22 तक का जो टाइम है बहुत बेहतर चलेगा, इसमें कोई टकराहट नहीं आएगी, बहुत अच्छे तरीके से चलेगा। तो चलिए अब थोड़ा सा हम देख लेते हैं कि एग्रीमेंट क्या क्या हुआ है। आखिर चारे चारों जब नेता मतलब चारों जो दल हैं वो एक मंच पे आए हैं तो ऐसे ही तो आए नहीं होंगे, कुछ तो कुछ एग्रीमेंट हुआ होगा इनका। तो इनके एग्रीमेंट को अगर हम देखें तो उसमें देखते हैं कि इसमें दो एग्रीमेंट होता है। एक तो एग्रीमेंट होता है कि 1909 का जो एक्ट है इसमें कहा गया सेपरेट इलेक्टोरेट जो था 1909 में आ, मुसलमानों को दिया गया था, उसको 1916 में आईएनसी ने एक्सेप्ट कर लिया। मतलब एक प्रस्ताव जारी किया गया आईएनसी की तरफ से और कहा गया कि जो मॉरल मिंटो में दिया गया था सेपरेट इलेक्टोरेट उसको हम मान लेते हैं। इससे मुस्लिम वर्ग खुश हो गया कि चलो भाई हमको जो सेपरेट इलेक्टोरेट मिला था उसको कांग्रेस ने मान लिया। अब भारत में उसकी एक वैधिक मान्यता हो गई क्योंकि सबसे बड़ी पार्टी थी कांग्रेस और कांग्रेस ने मान लिया। हालांकि इसकी बहुत बड़ी आलोचना होगी, हम आगे में इसकी आलोचना में देखेंगे, बहुत बड़ी आलोचना होगी। दूसरा इसका एग्रीमेंट देखेंगे, 40% सीट जो है इसी एक्ट के तहत 40% सीट मुस्लिमों के लिए आरक्षित कर दिया गया, मतलब रिजर्व कर दिया गया। 40% भारत में जो 40% सीट होगा उस पर केवल सेपरेट इलेक्टोरेट के तहत ही मुस्लिम निर्वाचित होंगे, मुस्लिम खड़े होंगे और मुस्लिम उनको वोट देंगे। ये सब कुछ एग्रीमेंट था जिस पे कांग्रेस मान गई। हालांकि इसकी आलोचना के अलग पॉइंट है, हम उसको बाद में देखेंगे। अब हम देख लेते हैं कि लखनऊ पैक्ट जो है इसके कारण क्या है। हालांकि मैंने कारण ऊपर में थोड़ा समझा दिया है, फिर भी यहाँ पे देख लेंगे देख लेंगे। देखिए आईएनसी का कमज़ोर हो जाना, ये तो मैंने ऊपर में जैसे बता दिया है कि जब मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट में लड़ाई हो जाती है तो एक जो मॉडरेट है ये एक मंच प्रदान करते हैं आईएनसी के रूप में, और इनका जनाधार लोगों में कम है, ये बहुत हाई फाई प्रोफाइल के लोग हैं, बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, ये उतने ओजस्वी भाषण नहीं दे पाते हैं, ये संवैधानिक काम पे ज़्यादा विश्वास करते हैं, और जो एक्सट्रीमिस्ट हैं ये संवैधानिक काम पे विश्वास नहीं करते हैं, यह बहुत ओजस्वी भाषण बहुत तेज़ देते हैं, धरना प्रदर्शन बहुत ज़्यादा करते हैं, और गांव के लोगों में, भारतीय लोगों में इनकी पहुंच बहुत ज़्यादा है। तो यह जो है लोगों से जुड़ने में बहुत ज़्यादा प्रभावी हैं। और जब दोनों में टकराहट आता है, एक होता है ना कहावत होगा कि घर फूटे गंवार लूटे, तो वही बात है, जो विभाजन है वो घर में हो या कहीं भी हो, किसी भी तरीक़ा से वो अच्छी चीज़ नहीं होती है। आप यहाँ से इन चीज़ों को समझ सकते हैं। जब 1907 का सूरत स्प्लिट होता है तो वहाँ से आईएनसी कमज़ोर हो जाता है और देश में नेशनलिज्म की भावना एक बहुत कमज़ोर हो जाती है। उसके बाद हम देखेंगे कोई बहुत मेजर इंसिडेंट भी भारत में बहुत कम होता है। तो यही रीज़न है कि आईएनसी का कमज़ोर हो जाना एक सबसे बड़ा कारण है। दूसरा कारण नेताओं से निराशा। देखिए जब टॉप लीडरशिप ही अपने में सर फुटौवल करेगा तो नीचे का लोग कहाँ से जुड़ पाएगा उसमें। अभी जैसे आप समझ जाएंगे कोई एक्स वाई जेड पार्टी है, इस पार्टी का टॉप लीडरशिप अगर निर्णय सही से नहीं ले पाता है, नेतृत्व बढ़िया से नहीं कर पाता है, तो उसका आप देखेंगे कि ज़मीन तक उसका क्या स्थिति होगा। हम नाम नहीं लेना चाहते हैं, आप पार्टी का नाम लेकर समझ जाइए कि टॉप लीडरशिप अगर कमज़ोर होता है तो उसकी क्या स्थिति होती है और टॉप लीडरशिप अगर मजबूत होता है तो उसकी क्या स्थिति होती है, इसे आप रिलेट कर सकते हैं। दूसरा बात है राष्ट्रवाद का कमज़ोर होना। जब एक्सट्रीमिस्ट बाहर जाएंगे तो वही तो नेशनलिज्म को बढ़ावा दे रहे हैं, वही तो लोगों में जोश भर रहे हैं, और उस टाइम इनको हम देख रहे हैं कि मंच ही नहीं मिल रहा है, क्योंकि जो भी इंडियन नेशनल कांग्रेस है उस पर तो पकड़ है मॉडरेट का, तो जब तक आपको एक मंच नहीं मिलेगा, आप बताइए, आप बहुत सोशल एक्टिविटी एक्टिविस्ट हैं, आप बिहार में एजुकेशन पे बहुत अच्छा काम करना चाहते हैं, हेल्थ पे बहुत अच्छा काम करना चाहते हैं, लेकिन जब तक आप बेरोज़गार हैं आप क्या करिएगा। लेकिन अगर आपको S D D S D M बना दिया गया या डी एम बना दिया गया तो आपको एक मंच प्रदान करता है यह यह सब पोस्ट, और आपको एक ऐसा मंच मिलेगा कि आप किसी भी ज़िले में जाएंगे तो आप काम कर सकते हैं। आपको मानते हैं एमपी बना दिया गया तो आपको एक मंच प्रदान किया गया, आप उसके बाद से अपने काम को कर सकते हैं। और कहने का मतलब है कि आपको एक संस्था से जुड़ना होगा, नहीं तो एक कहीं ना कहीं पद से जुड़ना होगा, क्योंकि आपकी बातों को पहुंचाने के लिए आप सिंपल रहेंगे, अकेले रहेंगे, बेरोज़गार रहेंगे तो कुछ नहीं हो सकता है। इसलिए कहा जाता है कि कोई नौकरी कर लीजिए, जितना आप सोशलिस्ट बनने की कोशिश करते हैं, समाजवाद लाने की कोशिश करते हैं, पहले आप अपना पढ़ लीजिए चुपचाप, नौकरी ले लीजिए, उसके बाद सारा विकास की बात करिएगा, ठीक है ना। तो वो सारा चीज़ तभी पॉसिबल है जब आपको एक मंच प्रदान मिले, मंच मिले आपको, ठीक है। या किसी एनजीओ से जुड़ जाइए फिर करिएगा। अकेले में काम करना बड़ा ही मुश्किल होता है। छोटे तौर पे आप कर सकते हैं, ब्लॉक लेवल पे, जिला स्तर पे कर सकते हैं, लेकिन नेशनल लेवल पर करना बहुत ही मुश्किल होता है। अब देखिए, अब ये मत कहिएगा कैलाश सत्यार्थी अकेले किए हैं, कुछ एक्सेप्शन होता है, हम जनरल की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। तो अब और चौथा रीजन में है फर्स्ट वर्ल्ड वार। इसमें हम देखेंगे कि फर्स्ट वर्ल्ड वार हो जाता है, और जब फर्स्ट वर्ल्ड वार होगा, जब भी युद्ध होता है, किसी भी देश में युद्ध होता है, तो उसमें हम देखेंगे महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और गरीबी उसमें बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो यह सब जब चीज़ें होंगी तो यहाँ के लोगों को तो परेशानी हो ही रही है, साथ में जो नेता हैं उनको भी परेशानी हो रही है, क्योंकि उस समय के जो नेता हैं, याद करिए, वो नेता अभी के नेता की तरह नहीं है जिनको भत्ता मिल रहा है, पेंशन मिल रहा है और T A D A H R A वगैरह मिल रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो सब नेता फ्री में काम कर रहे हैं, वो समाज सेवी हैं, उनको कहीं से पैसा नहीं मिल रहा है, अपना रोजी रोटी भी चला रहे हैं, साथ में नेतागिरी कर रहे हैं। तो जब महंगाई बढ़ेगा तो उनके स्तर पे भी यह मतलब महंगाई का असर पड़ेगा, और जनता के साथ साथ एक नेता लोग भी अपना विरोध प्रदर्शन प्रदर्शन कर रहे हैं।
तो देखिए यह सब चीज़ें हैं, महंगाई, बेरोज़गारी, ये सब चीज़ें हैं। इसमें अगर ये, यह किसी नेशन में फैल जाए, किसी देश में अगर ये सब चीज़ें आ जाएँ, तो हिंदू, मुस्लिम और सिख ईसाई लोग नहीं देखता है, यह लोगों में यूनिटी बनाने के लिए काफ़ी होती है। इसलिए अभी अभी हाल फिलहाल में देखे हैं कि एक जॉब क्रिएशन का एक 10 लाख का पैकेज आया है, क्योंकि अभी इलेक्शन आने वाला है, ठीक है। तो ये सब एक स्ट्रेटजी होता है, लोगों को एक जोड़ने का अपना तरीका होता है। और एक ये भी है कि कोई भी सरकार, चाहे वो लोकतंत्र हो या राजतंत्र हो, कोई भी सरकार दुनिया का कितना भी जुमला फेंक ले, दुनिया का कितना भी योजना चला ले, लेकिन जब तक महंगाई, गरीबी और बेरोजगारी इस पे नहीं बात करेगी, तब तक उसका जीतना और उसका पब्लिक में परसेप्शन बनना बहुत ही मुश्किल है। और अंत में घूम के कितना भी आप फिजूल की बात कर लीजिए, मंदिर मस्जिद की बात कर लीजिए, आपको इन बेसिक चीज़ पे आना ही पड़ता है, चाहे वो कोई भी गवर्नमेंट हो। आप एग्जाम्पल में यही देखेंगे, जब भी इलेक्शन होता है तो इन टॉपिक पे इनको घूम फिर के आना ही पड़ता है, क्योंकि यह पब्लिक से जुड़ा हुआ मुद्दा है। यह कभी भी जब भी बढ़ेगा पब्लिक में रोष आएगा, और जब पब्लिक में रोष आता है तो यह लोगों को यूनाइट करने के काम करता है, जिससे कोई भी सरकार हमेशा डरती है, ठीक है। तो यह सारा मुद्दा था जो लोगों को एकजुट करने में काम किया, और जब सारे लोग एकजुट हो जाते हैं तो उसके बाद आ, मतलब आ, एक जब सारे लोग एकजुट हो जाते हैं तो एक माहौल बनता है, और फिर ये लोग आते हैं 1916 में लखनऊ समझौता में सारे लोग मिल बैठ के बात करते हैं, और वो जो टर्की वाला इशू था वो हमने बता ही दिया। और दूसरा सबसे इसमें मुख्य बात है कि उदारवाद दृष्टिकोण, मतलब लिबरल अप्रोच, इसमें हम देखेंगे कि अगर हम मॉडरेट की बात करें तो इनके ने, नेता तो लिबरल हैं, इनको तो कुछ आ, मतलब किसी से राग द्वेष है नहीं। जो एक्सट्रीमिस्ट हैं ये भी अब जब 1907 में सूरत अधिवेशन के बाद से ये अलग होते हैं तो इनको भी अब लगने लग रहा है कि देखो भाई, हम ज़्यादा विरोध प्रदर्शन करके अंग्रेज़ों से नहीं जीत सकते हैं, हम कहीं ना कहीं अब थोड़ा सा अपने जो रुख है उसमें नरमी लाना पड़ेगा, क्योंकि हम हिंसा के तौर पे अंग्रेज़ों से नहीं जीत सकते, उनकी सेना बड़ी है और हमारे पास कोई सेना नहीं है। दूसरा बात, तिलक और जो लाला लाजपत राय हैं, इनकी उम्र भी अब थोड़े थोड़े बढ़ रही है। तो आप आप देखेंगे उम्र के साथ साथ आदमी का जो जोश है ना बहुत ठंडा हो जाता है और आदमी सोचने लगता है। बीस साल का जो लड़का होगा उसमें और तीस साल का जो लड़का होगा उसमें बहुत अंतर होगा।
ठीक है, इसीलिए आप देखते हैं कि जो आर्मी की बहाली होती है बहुत यंग एज में ले ली जाती है, 21-22 में एज उसका एक्सपायर हो जाता है आर्मी का। अगर 30 साल के आदमी को आपको अगर आर्मी में भेजा जाए तो आपको समझाने में, उस लेवल पर पहुंचाने में काफ़ी मेहनत करना पड़ेगा, तब भी आप न-, नहीं पहुंच पाएंगे क्योंकि आपका दिमाग मैच्योर हो गया है। लेकिन जब 21-22 साल का लड़का जाता है आर्मी में तो उसको जिस स्तर से मोल्ड किया जाता है उस स्तर से उसको ट्रेनिंग देना बड़ा ही आसान होता है। तो, तो यही, यह भी बात है, जो एक्सट्रीमिस्ट लीडर है इनका एज भी थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है, तो एज का भी फैक्टर होता है, ये भी बात है। और इनको अलग रह के थोड़ा समझ भी आ गया है कि हम अब अहिंसा से ही, हिंसा तो करेंगे, वो तो जुलूस वगैरह निकालेंगे, प्रदर्शन करेंगे, लेकिन थोड़ा सा अपने, आ, रुख में नरमी लाएंगे, क्योंकि अगर हम मॉडरेट के साथ नहीं रहेंगे तो थोड़ा हमको ही नुकसान है। यह चीज़ इनको भी समझ आ गया है। दूसरा, हम मुस्लिम लीग का देख ही रहे हैं, इनको भी ये बातें समझ में आ गई है कि, आ, अंग्रेज इनके साथ धोखा कर रहे हैं। और मुस्लिम लीग के साथ जो उस समय नेता है आगा खां, हमने आपको बताया था कि जब मुस्लिम लीग का, आ, स्थापना होता है तो आगा खां नेता होते हैं, और वो जो बहुत कट्टर समर्थक हैं, मुस्लिम के समर्थक एक्सट्रीमिस्ट विचारधारा के माने जाते हैं। लेकिन इस समय जो मुस्लिम लीग के नेता हैं ये बहुत मॉडरेट टाइप के लोग हैं। इसमें आते हैं हसरत मोहानी, दूसरे नेता है हकीम अजमल खां, तीसरे नेता है शौकत अली, मोहम्मद अली। और इन लोगों को हम देखेंगे कि गांधी जी से इनका बड़ा अच्छा संबंध रहेगा। तो जो मुस्लिम लीग है, ये लोग देखिए मुस्लिम लीग बना है एक जाति धर्म के समुदाय के लिए, लेकिन इस समय जो नेता है मुस्लिम लीग के बहुत लिबरल विचारधारा के लोग हैं। तो इन नेताओं की बात करें या हम मॉडरेट की बात करें, दोनों एक ही विचारधारा के लोग हैं, तो इनका एक मंच पे आना बहुत स्वाभाविक बात है। और कुछ परिस्थिति ऐसा बना है जो इनको मन, एक मंच पे लाने में एक बहुत बड़ा रोल अदा किया है। तो ये बहुत सारा कारण था, इसी कारण से ये लोग एक मंच पे आते हैं। और आते हैं तो हम देखेंगे कि एक नया दिशा मिलेगा। लेकिन देखिए अब 1916 में ये सब लोग आ गए, तो अब तक तो हमने देखा कि बहुत अच्छा अच्छा बात हो रहा है, एक आंदोलन को नया गति मिलेगा, सब लोग एक मंच पे आ गए। लेकिन इसकी कुछ आलोचना भी होगी। इसकी आलोचना के पॉइंट क्या है, तो एक आरसी मजूमदार है। देखिए हमने 1916 में कांग्रेस का जो आ, सेशन का जो प्रेसिडेंट है उनको पढ़ा था अंबिका चरण मजूमदार। वो एसी मजूमदार थे और ये हिस्टोरियन है, इनका नाम है आरसी मजूमदार, ठीक है। तो आप कंफ्यूज मत करेंगे एसी मजूमदार और आरसी मजूमदार में, ये हिस्टोरियन है और ये लिखते हैं, ये बहुत क्रिटिसिज्म करेंगे इसका। आरसी मजूमदार एक नेशनलिस्ट हिस्टोरियन है। हम लोग देखिए, हम लोग जो जनरली पढ़ते हैं हिस्ट्री, एनसीईआरटी वगैरह, चाहे यूपीएससी में जो हिस्ट्री हम लोग को पढ़ना है, हम लोग जनरली मार्क्सवाद पे ज़्यादा ध्यान, मार्क्सिज्म अप्रोच जो हिस्ट्री है उस पर हम ज़्यादा ध्यान देते हैं, लेकिन साथ में फैक्ट एंड फिगर को क्लियर करने के लिए हम नेशनलिस्ट अप्रोच को भी कहीं कहीं देते हैं उदाहरण में, और उसके बाद कैम्ब्रिज फिलोसफी को भी कहीं कहीं देते हैं। तो सारे हिस्ट्री को हम थोड़ा एक बैलेंस बना के लेके चलते हैं। और देखिए, कभी-कभी आपने एक नॉर्मल डिबेट में सुना होगा कि हिस्ट्री जो है गलत तरीके से लिखा गया है और फिर से दोबारा लिखा जाना चाहिए। तो यह जो स्टेटमेंट है, यह स्टेटमेंट बताता है कि जो व्यक्ति यह स्टेटमेंट बोलता है वह हिस्ट्री को पढ़ा नहीं है, क्योंकि हिस्ट्री के बहुत सारे आ, लिखने का तरीका है, नेशनलिस्ट है, कैम्ब्रिज है, मार्क्सिज्म है, सबल्टर्निज्म है। कभी एक एक टॉपिक पे हम इसके बारे में डिटेल चर्चा करेंगे कि यह टॉपिक कहाँ से स्टार्ट होता है कि हिस्ट्री को गलत लिखा गया, ठीक है। तो उससे हम कभी डिटेल में चर्चा करेंगे। हालांकि यह यूपीएससी या बीपीएससी का टॉपिक नहीं है, अगर आप रिसर्च वगैरह जाते हैं में जाते हैं तो वहाँ पे ये सब टॉपिक आपको पढ़ना है। कभी डिटेल में अगर मन करेगा तो हम यहाँ पे चर्चा कर देंगे। बहुत फेमस टॉपिक, अच्छा टॉपिक है। तो चलिए आरसी मजूमदार पे हम थे। तो देखिए, आरसी मजूमदार नेशनलिस्ट हिस्टोरियन है, बहुत अच्छा बुक लिखते हैं, अठारह सौ सत्तावन पे बहुत अच्छा बुक लिखे हैं। और यह क्रिटिसिज्म करेंगे इसका और कहेंगे कि जो कांग्रेस और मुस्लिम लीग का जो सेपरेट इलेक्टोरेट था उसको एक्सेप्ट कर लेती है, और यही सेपरेट इलेक्टोरेट को एक्सेप्ट करना तीस साल बाद एक पाकिस्तान को जन्म देगा, पाकिस्तान को जन्म देगा। यह स्टेटमेंट है आरसी मजूमदार का, ठीक है। तो आप इसे याद रखेंगे, यह एग्जाम में आता है। तो <clears throat> देखिए 1916 में होता है, 1916 से उन्नीस सौ सैंतालीस मतलब तीस इकतीस साल। तो ये आरसी मजूमदार का स्टेटमेंट है कि जो कांग्रेस लखनऊ सेशन में सेपरेट इलेक्टोरेट को अपनाती है और यहीं कहीं ना कहीं एक बीज है जो आगे चल के एक बड़ा सा वृक्ष बनेगा और वहीं वृक्ष बनेगा पाकिस्तान। तो आप इस टॉपिक को याद रखेंगे। आरसी मजूमदार इसकी बहुत क्रिटिसिज्म करते हैं। दूसरा आरसी मजूमदार एक और बात कहते हैं, ये कहते हैं कि यही बीज है सेपरेट इलेक्टोरेट जो बाद में टू नेशन थ्योरी, थ्योरी को जन्म देगा। हम जब आगे बढ़ेंगे तो देखेंगे कि सावरकर एक थ्योरी देंगे, टू नेशन थ्योरी। हालांकि टू नेशन थ्योरी सावरकर देंगे, लेकिन आरसी मजूमदार कहते हैं कि यह एक बीज है जो आगे चल के टू नेशन थ्योरी को सावरकर एक थ्योरी देंगे और बाद में जिन्ना उस थ्योरी को भुनाने का काम करेंगे और बाद में पाकिस्तान बनेगा। तो ये इस चीज़ पे इसकी आ, मतलब आलोचना होती है कि ये दो तीन मुद्दा था। और तीसरा एक और क्रिटिसिज्म का मुद्दा है, कहा जाएगा कि इसको करने के बाद अंग्रेज़ों को यह बहाना मिल गया और उनको एक चीज़ का प्रूफ हो गया कि इन इंडियन के बीच में, मतलब हिंदू मुस्लिम के बीच में लड़ाना बहुत आसान है, इनमें विभाजन कर दो और इनमें फूट डालना बहुत आसान है। एक समुदाय के लीडर को हम अपने फेवर में ले लेते हैं तो वो स्वाभाविक है कि दूसरे आ, मतलब साइड के लोगों से वो नफरत करेगा। और यह डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी अंग्रेज़ों ने इस मतलब इसके बाद समझ गई कि अब करना यहाँ पे बहुत आसान है। तो यह दो तीन पॉइंट है जो इसकी कमी को दर्शाता है। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ लेते हैं। अब तो सारी घटनाएं हो गई, पहले हमने देखा कि अच्छा है, फिर देखा कि कुछ कमियां हैं। अब एक कंक्लूजन क्या लिखा जाएगा इसमें, अगर कुछ कहना हो कि एक कंक्लूजन आपको लिखना हो एग्जाम में तो उसको क्या लिखेंगे, तो देखिए कंक्लूजन कभी भी पॉजिटिव अप्रोच में लिखा जाता है। हालांकि एक टॉपिक कुछ भी हो, आपका जब modern history पढ़ेंगे या कोई भी हिस्ट्री पढ़ेंगे या जीएस का कोई भी टॉपिक जब कंक्लूजन लिखें तो हमेशा एक पॉजिटिव डायरेक्शन में होना चाहिए। तो इसके कंक्लूजन में आप ऐसे लिख सकते हैं कि देखिए इस लखनऊ सेशन की बहुत सीमाएं थी, इसके बावजूद हम देखते हैं कि यह समझौता काफ़ी महत्व का है, ठीक है, और इसका दूरगामी प्रभाव हुआ। इसका दूरगामी प्रभाव इस तरीके से हुआ कि एक सभी जो समुदाय थे सभी एक मंच पे आते हैं, सभी पार्टियां एक मंच पे आती है और उसके बाद एक आंदोलन में एक जान मिलती है और इंडियन नेशनल कांग्रेस जिसको लीड करेगा उसको एक लोगों में जनाधार मिलेगा, राष्ट्रवाद को बढ़ाने में बढ़ावा देगा और हिंदू मुस्लिम एकता में, हिंदू मुस्लिम में जो खाई आ गई थी 1907 के बाद से, आ, सूरत सॉरी मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट में जो उन्नीस सौ सात के बाद से खाई आ गई थी, फिर मुस्लिम लीग बनने के बाद जो हिंदू और मुस्लिम में जो खाई आ गई थी, इन सारे जो खाई थी उनको 1916 का जो एक्ट है, पैक्ट है, 1916 का जो लखनऊ पैक्ट है, वह एक आ, मतलब एक मंच पे लाया और सारी कमियों को मिटाने के लिए और एक यूनिटी में सबको आगे बढ़ने के लिए नेतृत्व प्रदान किया। और भारत की जो सबकी सोच बन गई थी अलग-अलग कि हम मॉडरेट हैं, हम एक्सट्रीमिस्ट हैं, हम मुस्लिम लीग हैं, हम कांग्रेस हैं, सब एक भारतीय बन के आंदोलन में कूद पड़ते हैं और यही एक नींव तैयार होती है जो कि हम आगे देखेंगे कि होम रूल आंदोलन को जन्म देता है। ठीक है, देखिए कभी भी आप हिस्ट्री के आंसर लिखें तो जैसे 1916 का जिक्र किया जा रहा है तो आप 1916 को इसके पीछे जो घटना हुआ है, जैसे 1909 का एक्ट, 1905 का, इससे थोड़ा सा जोड़ने का कोशिश करें। और इसका बाद जो है आ, मतलब अगर अप्रोच लिख रहे हैं क्या होना चाहिए, तो इसके बाद वाले जो घटना है, जैसे इसके बाद वाला घटना होगा होम रूल, तो इससे थोड़ा सा जोड़ने की कोशिश। इससे होगा कि आपका आंसर में एक लिंकेज मिलता है, पता चलता है कि हाँ जो लड़का है वो पढ़ा है। और देखिए हिस्ट्री का मतलब ही होता है कि कंटिन्यूटी आपका बना रहे। जब तक आप पाँच को नहीं समझेंगे, नौ को नहीं समझेंगे, मॉडरेट नहीं समझेंगे, एक्सट्रीमिस्ट नहीं समझेंगे, तब तक आपका सोलह नहीं समझ आएगा। तो इन सब चीज़ों से रिलेट करके अगर आप सोलह को समझाते हैं, लखनऊ सेशन को समझाते हैं, तो एग्जामिनर के दिमाग में लगेगा कि यह लड़का का अप्रोच बड़ा क्लियर है, समझदार है। और फिर यह घटना कहीं ना कहीं होम रूल का एक बेस तैयार करेगा। इस चीज़ को भी आप लिख देते हैं तो एग्जामिनर को लगेगा कि हाँ ठीक है, यह लड़का का कंसेप्ट क्रिस्टल क्लियर है। ठीक है, तो यह एक कंक्लूजन हो गया हमारा। तो अब यहाँ पे हमारा लखनऊ पैक्ट ख़त्म होता है। अब चलिए हम थोड़ा सा होम रूल आंदोलन यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए होम रूल आंदोलन जो है यह होता है 1916 से स्टार्ट होगा और 18 तक चलेगा, और फिर देखेंगे 1920 के बाद में इसका दमन हो जाएगा थोड़ा, लेकिन 16 से 18 इसका टाइम है। देखिए टाइमिंग में कभी-कभी आप देखेंगे कहीं कहीं बुक में 1916-17 लिखा रहता है, कहीं 16-18 लिखा रहता है, कहीं 16-20 लिखा रहेगा। टाइमिंग पे आप उतना मत जाइएगा। अगर आप एक्सट्रीमिस्ट का टाइमिंग देखेंगे तो 1905 से 19 रहता है, 1905 से कहीं 17 मिलेगा, कहीं 18 मिलेगा। तो हिस्ट्री में टाइमिंग पे उतना ध्यान नहीं देना, जहाँ पे डेट वगैरह का ज़रूरत है मैं बता देता हूँ, आप याद रखेंगे। तो चलिए होम रूल के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। होम रूल भारत में आता कैसे है? यह आता है आयरलैंड से। आयरलैंड के एक नेता हैं, इनका नाम है रेमंड। ठीक है, रेमंड एक नेता, उन्हीं से प्रभावित रहता है यह आंदोलन, और आयरलैंड के नेता है रेमंड, इन्हीं से प्रभावित होकर यह आंदोलन आएगा भारत में। और भारत में इसको लाएगा कौन? Annie Besant. Annie Besant Bharat में इस आंदोलन को लाएंगी। और देखिए दो तीन इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है जो कंफ्यूजन करेगा आपको। एक तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा इसमें कि आरंभ किसने किया, मतलब भारत में सबसे पहले इसको लाया कौन, तो लाने में योगदान है पहले एनी बेसेंट का, और उसके बाद इनसे जुड़ जाते हैं बाल गंगाधर बाल गंगाधर तिलक इस आंदोलन से जुड़ जाएंगे। अब एक और क्वेश्चन आता है कि स्थापना कैसे होता है, स्थापना कैसे होता है। तो अगर हम स्थापना की बात करें तो सबसे पहले भारत में अगर होमरूल लीग की स्थापना होती है तो उसकी स्थापना करते हैं पहले तिलक और बाद में करती हैं एनी बेसेंट, ठीक है। तो अगर आपसे आरंभ में पूछा जाए, मतलब उस आंदोलन को स्टार्ट भारत में कौन करता है, भारत में लाता कौन है, तो एनी बेसेंट लाती है और उसके बाद एनी बेसेंट को देख के जुड़ जाते हैं तिलक। लेकिन तिलक का जो होमरूल लीग है ये अप्रैल में इसकी स्थापना हो जाती है, अप्रैल 1916 में, और एनी बेसेंट क्या है सितंबर 1916 में इसकी स्थापना होती है। तो यह दोनों में थोड़ा सा आप कंफ्यूजन नहीं रखेंगे, आप याद रखेंगे कि शुरुआत किसका होता है और स्थापना पहले किसका होता है। एक याद रखेंगे तो दूसरा ऑटोमेटिक आपका निकल जाएगा, ठीक है। अब दूसरा हम एक और बात कर लेते हैं, ये मान लेते हैं भारत का मैप है, तो अगर हम देखें यहाँ पे तो एक ये जो जगह है ये महाराष्ट्र का एरिया है, महाराष्ट्र का एरिया है, और यहीं पे तिलक का जो है होमरूल लीग की स्थापना महाराष्ट्र में होती है। और इसका जो हेड ऑफिस होता है, इसका हेड ऑफिस की बात करें बेलगांव होता है, इसका हेड ऑफिस बेलगांव होता है। और मद्रास का जो एरिया है, मद्रास का एरिया है, ये जगह का नाम है अडयार, अडयार है। और ये जो हेड ऑफिस होता है एनी बेसेंट का होता है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप याद रखेंगे, बाकी हम डिटेल में पढ़ेंगे तो इनके बारे में और देखेंगे कि तिलक का जो होमरूल लीग है और एनी बेसेंट का है, दोनों में अंतर क्या है। तो तिलक का स्पेशली वेस्टर्न कोस्ट पे है और बाकी पूरे भारत में जो है आप देखेंगे इनका एनी बेसेंट, एनी बेसेंट का बहुत ज़्यादा ब्रॉड लेवल पर है, हम उसको थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे। देखिए होम रूल आंदोलन के कारण क्या है, होमरूल लीग का आखिर शुरू क्यों होता है। उस समय हम देखते हैं कि तिलक जो है, तिलक जेल में रहते हैं, 1914 में यह जेल से निकलेंगे, ठीक है। जब ये जेल से निकलेंगे तब तिलक को ये लगेगा कि अब हम कहीं ना कहीं अब आंदोलन को एक नेतृत्व देना है, तो उसके लिए कोई एक संस्था से जुड़ना होगा, क्योंकि अकेले काम करना बड़ा ही मुश्किल है। और मैंने ऊपर में जैसे बताया कि 1907 में जब सूरत स्प्लिट होता है तो उसके बाद सारे लोगों को समझ आने लगता है कि हम अलग-अलग रह के अंग्रेज़ों से लड़ाई नहीं लड़ सकते हैं, हमको एक होना पड़ेगा। और उसी टाइम हम देख, देख रहे हैं कि मुस्लिम लीग, कांग्रेस, मॉडरेट, एक्सट्रीमिस्ट सारे आते हैं। 1916 में एक लखनऊ सेशन में आते हैं और सब एक जगह एक मंच पे आते हैं, यूनिटी बनाते हैं। तो यह जो कारण है तिलक तिलक को एक यूनिटी मिलता है सबके साथ, और तिलक में तो जोश और जुनून की कमी नहीं है, और जैसे इनको यूनिटी मिलेगा, एक मंच मिलेगा और होम रूल एनी बेसेंट भारत में लाएंगी, यह इनको एक नया ऊर्जा मिलेगा। और तिलक 1916 में हम देखेंगे, 1916 में हम देखते हैं कि यह अप्रैल 1916 में होम रूल का स्थापना करेंगे, जो बेलगांव में महाराष्ट्र के बेलगांव में करेंगे, और यहाँ से एक होम रूल के थ्रू अपना आ, मतलब आंदोलन शुरू करेंगे। अब इसमें होता क्या था, देखिए होम रूल का मतलब है स्वशासन। इसका मतलब है कि भारतीयों का अधिकतम भागीदारी, मतलब एक लोगों तक जा रहे हैं और अपनी बातों को पहुंचाने के लोग कोशिश कर रहे हैं। एनी बेसेंट और तिलक लोगों तक जा रहे हैं और बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हम भारतीय हैं और भारतीयों की शासन में भारतीयों की भागीदारी होनी चाहिए, इस बात को ये समझाते हैं। और जब लोगों को अपनी हक की आज़ादी की बात की जाती है, लोग समझेंगे तब तो आंदोलन से जुड़ेंगे। तो यही ये, ये लोग होम रूल के थ्रू ये लोग लोगों में समझाने का काम करते हैं, बताने का काम करते हैं। तो इसमें तिलक का बड़ा योगदान है। दूसरा, लखनऊ समझौते के कारण एकता आई, जो एक मंच प्रदान किया, तो मैंने ऊपर बता ही दिया था, यही कारण है। तीसरा अगर हम बात करें तो फर्स्ट वर्ल्ड वार, तो यह अभी महंगाई और बेरोजगारी जो कारण था, सब नेताओं को और लोगों को एक साथ लाने के लिए काफ़ी था। आप देखेंगे कि जब भी अभी भी इलेक्शन होता है तो सारे नेता कितना भी हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं, लेकिन लास्ट में आके यही बोलते हैं कि हम 10 लाख रोज़गार देंगे, तो कोई कहता है हम 20 लाख रोज़गार देंगे। उनको पता है कि दुनिया का जितना फर्जी डिबेट हम कर रहे हैं, दुनिया का जितना हिंदू मुसलमान हम कर रहे हैं, लेकिन पब्लिक जो है यही रोज़गार और महंगाई और हेल्थ और एजुकेशन यही टॉपिक पे आएगी, और इस टॉपिक पे आपको एट लास्ट कहीं ना कहीं आना पड़ेगा। आप कितना भी मतलब बेफिजूल की बातें कर रहे हैं, लेकिन जो बेसिक चीज़ें हैं इसमें आना ही पड़ेगा। इसलिए कहा जाता है पढ़े लिखे नेताओं को चुनिए। पढ़े लिखे नेता होता, फ़ायदा यही होता है कि हम मूल चीज़ों पे बात करते हैं, इधर उधर की चीज़ों पे नहीं बात करते हैं। और जो मूर्ख नेता होते हैं वो ज़्यादातर इधर उधर के बातों बातों पे डिस्कस करते हैं, जो कि अभी हाल फिलहाल में चल रहा है। तो ये तो फर्स्ट वर्ल्ड वार भी सबसे बड़ा कारण था। अब देख लेते हैं होम रूल का स्वरूप क्या था, यह काम कैसे करता था। तो हमने ऊपर बताया कि यह एक था तिलक का, इधर में जो था महाराष्ट्र में, यह बेलगांव में जो था यह तिलक का था, और यह जो था पूरे बाकी पूरे भारत में था यह एनी बेसेंट का था।
ये अडयार था इसका हेड ऑफिस, मद्रास की जगह है, और यह इसको एनी बेसेंट लीड कर रही थी। और देखिए जो तिलक का जो होमरूल लीग था यह दो तीन चार जगह पे था। इसकी जगह की बात करें, कभी-कभी एग्जाम में पूछता है, आप इसको याद रखेंगे, वह था कर्नाटक, महाराष्ट्र, इसमें मुंबई नहीं था, महाराष्ट्र था लेकिन मुंबई शहर नहीं था, ठीक है, मुंबई शहर में एनी बेसेंट का लीग था, बाकी पूरे जो महाराष्ट्र था उसमें तिलक का लीग था। उसके बाद हम बात करें तो मध्य प्रांत और बरार, इतने जगह पे आप थोड़ा सा याद रखेंगे, यह एग्जाम में ऑप्शन में कई बार आ जाता है। इतने जगह पे तिलक का था और इसको छोड़ के शेष भारत, शेष भारत एनी बेसेंट के लीग में शामिल था। और हम देखते हैं जो तिलक का जो होमरूल लीग था, इसका जो नेचर था बनाने का, थोड़ा सा आ, इसका रूल रेगुलेशन बहुत टाइट था और इसकी कुल छः शाखा थे, मतलब छः ब्रांच था इन पूरे एरिया में। और एनी बेसेंट की बात करें तो इनका बहुत लिबरल था, मात्र तीन लोग कहीं मिल जाते थे, तीन लोग कहीं मिल गए और बैठ के अपना होमरूल लीग का एक शाखा बना लिए। तो इनका जो था बहुत लिबरल था और तिलक वाला में थोड़ा सा रूल पॉलिसी ज़्यादा थी, तो इन इन इसको स्थापित करना थोड़ा सा मुश्किल था, इसीलिए इनकी शाखाएं छः खुली। लेकिन अगर हम एनी बेसेंट की बात करते हैं तो पूरे भारत में दो सौ शाखा इसका था, ठीक है। तो आपसे ऑब्जेक्टिव में आज आता है कि तिलक की होमरूल लीग बड़ी थी या एनी बेसेंट की बड़ी थी, तो एनी बेसेंट की बड़ी थी आप याद रखेंगे, किसकी शाखाएं ज़्यादा थी और महाराष्ट्र के क्षेत्र में किसका ब्रांच था, ये सब यहाँ से क्वेश्चन बनता है, तो आप थोड़ा सा इस टॉपिक को याद रखेंगे, ठीक है। ये सब हो गया। अब देखिए कुछ लोग इससे जुड़े हुए थे, इससे भी क्वेश्चन बनता है। एक हम एनी बेसेंट की बात करें तो इनका जो लीग था इससे जवाहरलाल नेहरू, पूरा ही लिख देते हैं अच्छा रहेगा, जवाहरलाल नेहरू एनी बेसेंट वाले लीग से जुड़े हुए हैं। और दूसरा नाम है एस सुब्रमण्यम अय्यर। ये दो ऐसे नाम हैं जो तिलक सॉरी एनी बेसेंट के लीग से जुड़े हुए हैं। और देखिए एग्ज़ाम में कई बार यह क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन-कौन से व्यक्ति होम रूल आंदोलन से जुड़े हुए थे, तो तिलक और एनी बेसेंट को नाम पता ही है। इस दोनों को याद रखिएगा क्योंकि ऑप्शन में ये भी रहता है, नेहरू जी रहते हैं और एस सुब्रमण्यम अय्यर रहेंगे, और दूसरा साउथ इंडियन एक और नाम डाल देगा पिल्लई, ठीक है। पिल्लई भी एक नेता थे, चाहे कुछ और नाम डाल देगा, चाहे इंडियन नॉर्थ इंडिया के कोई और नेता का नाम डाल देगा, तो आप चार नाम याद रखेंगे, चार नाम याद रखेंगे तो बाकी जो होगा आप ऑप्शन छांट सकते हैं। लेकिन यह चार नाम आपको दो तो याद ही रहेगा, तिलक और एनी बेसेंट, नेहरू जी को भी याद रखिएगा, और एस सुब्रमण्यम अय्यर जो साउथ इंडियन थे ये भी जुड़े हुए थे, तो यह दो तीन आप नाम याद रखेंगे। आगे हम बात करें तो होमरूल लीग का एक पत्रिका था, मैगजीन था, जो ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है, इसका नाम था कॉमनवेल। इस पत्रिका के माध्यम से ये लोग अपना जो था अपनी बातों को पहुंचाते थे, ठीक है। कॉमनवेल एनी बेसेंट के द्वारा निकाला जाता था, एनी बेसेंट के द्वारा निकाला जाता था। और हम दूसरी बात करें all India home rule league, यह 1920 अप्रैल में बनता है। अप्रैल 1920 में हम देखते हैं होमरूल लीग धीरे धीरे कमज़ोर हो जाएगा। इसका रीज़न हम पढ़ेंगे कमज़ोर क्यों होगा। और इस समय एक दोनों लीग को देखिए, एक डिबेट यहाँ पे थोड़ा सा मैं बता दूंगा आगे। आ, जो तिलक है और एनी बेसेंट है दोनों का लीग मर्ज कर दिया जाएगा 1920 में। जब धीरे धीरे दोनों कमज़ोर हो जाएगा तो दोनों को मर्ज कर दिया जाएगा 1920 में, और इसके अध्यक्ष बना दिया जाएगा, ज्वाइंट अध्यक्ष दोनों के बन जाएंगे, वह बनेंगे गांधी जी। गांधी जी भारत में अभी आ चुके हैं, अभी वो भारत भ्रमण पर निकले हुए हैं। 1916 का जो टाइम है गांधी जी आ चुके हैं भारत में, और वो भारत भ्रमण पर निकले निकले हुए हैं, पूरे भारत की जर्नी कर रहे हैं, भारत की स्थिति को देख रहे हैं। तो अब हम अगले टॉपिक से गांधी का एंट्री कराएंगे और देखेंगे कि गांधी जी आ चुके हैं और क्या क्या उनकी सत्रह में रणनीति स्टार्ट होती है। लेकिन 1920 की हम बात करें तो 20 में जब all India home rule league बनेगा तो उसके अध्यक्ष बनेंगे गांधी जी, और यह बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा जाता है। तो फिर गांधी जी इसका नाम बदल के रख देंगे, इसका नाम रखेंगे स्वराज सभा असेंबली, ठीक है। यह दो दो फैक्ट है, एग्जाम में आपसे पूछा जाता है, तो आप उसको याद रखेंगे कि all India home rule league जो था उसकी स्थापना कौन करता है और उसके अध्यक्ष कौन होते हैं, तो आप इस चीज़ को याद रखेंगे। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, इतना हो गया। अब हाँ, एक चीज़ यहाँ पे छूट गया था कि देखिए ये जो तिलक हैं और एनी बेसेंट है, कहीं कहीं आप देखेंगे कि ये कहा जाता है कि तिलक और एनी बेसेंट के लीग में नहीं बनता था, बात स्वाभाविक है। तिलक के कुछ जो अनुयायी थे और एनी बेसेंट के जो अनुयायी थे एक दूसरे को पसंद नहीं करते थे, ठीक है। तो तिलक के जो होमरूल लीग के जो इनके शिष्य थे या इनके जो पार्टी के लोग थे या इनके जो कार्यकर्ता थे, वो एनी बेसेंट के कार्यकर्ता को पसंद नहीं करते थे और एनी बेसेंट के जो कार्यकर्ता थे वो तिलक के कार्यकर्ता को पसंद नहीं करते थे। कार्यकर्ता के स्तर पे विवाद था, एक दूसरे को पसंद नहीं करते थे, लेकिन तिलक और एनी बेसेंट में ऐसा कोई भी बात नहीं था, दोनों में बहुत एक अच्छा समन्वय था, अच्छा कोऑर्डिनेशन था। और जब आ, बाद में दोनों का होमरूल लीग थोड़ा कमज़ोर पड़ने लगेगा, तब हम देखेंगे कि अठारह के बाद 1920 में हम देखेंगे, अठारह के बाद कमज़ोर पड़ने लगेगा तो 20 में देखेंगे all India home rule league की स्थापना होगी और गांधी जी आ, मतलब उसका अध्यक्ष बनेंगे। तो यह जो फैक्ट है कि दोनों के कार्यकर्ता में विरोधाभास था, कभी-कभी एग्जाम के में पूछ लिया जाता है ऑप्शन में कि तिलक और एनी बेसेंट में आपस में मतभेद था, तो आप इस ट्रैप से फंसेंगे नहीं, आपस में इन दोनों का मतभेद नहीं था। ऐसा अगर कहीं भी आए कि उस दौरान किसी भी नेता का किसी भी नेता के साथ मतभेद था, तो ऐसा बिल्कुल बात नहीं है, किसी का किसी के साथ मतभेद नहीं था। हाँ, दोनों दो लोगों का सोचने का आइडियोलॉजी अलग-अलग था, विचार करने का तरीका अलग था, लेकिन मतभेद किसी भी नेता को किसी भी नेता से नहीं था। ठीक है, एक चीज़ और हम देख लेते हैं, एनी बेसेंट का एक था फेबियन आंदोलन। फेबियन आंदोलन <clears throat> कई बार पूछा गया है, इसको कौन चलाया था, तो इसको चलाई थी एनी बेसेंट। फेबियन आंदोलन है क्या, अगर हम इसकी बात करें तो फेबियन आंदोलन अठारह सौ पंचानवे के आसपास में यह ब्रिटेन में ब्रिटेन में एक आइडियोलॉजी है, एक विचारधारा है। जैसे समाजवाद क्या है, एक विचारधारा है, उसी टाइप का फेबियन आंदोलन एक विचारधारा है। देखिए सोशलिज्म से कुछ मिलता जुलता है, लेकिन थोड़ा सा ब्रॉड सेंस की बात करता है। या सोशलिज्म के साथ साथ हम देखते हैं तो इक्वलिटी ऑफ पावर की बात करेगा, वेल्थ ऑफ अपॉर्चुनिटी की बात करेगा, साथ में वैल्यू की बात करेगा, फंडामेंटल राइट की बात करेगा, मतलब ये बहुत सारी चीज़ों की बात करेगा, ये पूरे लिबर्टी की बात करेगा। और ये कहेगा सोशलिज्म तो आए, साथ में ये सब बात भी आनी चाहिए, फंडामेंटल राइट का हनन नहीं होना चाहिए। और हम कह सकते हैं कि कहीं समाजवाद से एक कड़ी ऊपर का चीज़ है यह, मतलब उससे थोड़ा सा ज़्यादा सोचता है, उससे ज़्यादा फ्रीडम पब्लिक को देने की बात करता है। और ये टोटल हम कह सकते हैं कि पब्लिक का फ्रीडम की बात करता है, ज़्यादा ब्रॉड लेवल पे पब्लिक के फ्रीडम की बात करता है। यही फेबियन आंदोलन है। तो इससे आपको पूछा जाता है कि इसके आ, मतलब भारत में लाने का श्रेय कौन है, किसका है, या या इसे कौन जुड़ा हुआ था, तो आप एनी बेसेंट इसका आंसर लगाएंगे। ठीक है, तो यही सब कुछ टॉपिक था। आगे हम देख लेते हैं आंदोलन की विशेषता क्या थी। अब होमरूल लीग आया तो इसकी प्रभाव, कोई भी आंदोलन होगा तो इसका प्रभाव क्या पड़ेगा, मेंस में यही सब टॉपिक इंपॉर्टेंट होता है।
तो इसका प्रभाव ये पड़ेगा कि जनता में जनाधार बढ़ेगा। जब तिलक जेल से चौदह में निकलेंगे, एक होमरूल लीग से जुड़ेंगे और कांग्रेस का भी समर्थन इनको जब मिल जाएगा, तब पब्लिक के बीच में जाएंगे तो इनके पास एक मनोबल इनका रहेगा। और जब ये जाके लोगों में भाषण देंगे, जब ये आर्टिकल लिखेंगे तो लोग इनसे जुड़ने का प्रयास करेंगे और एक जनता में जनाधार बढ़ेगा। और जो लोगों में एक निराशा जो पैदा हो गया था कुछ दिनों, कुछ दिन पहले से, वह निराशा को आप पाटने का एक काम करेंगे साथ में। और हिंदू मुस्लिम यूनिटी तो हम देख ही रहे हैं, यूनिटी तो बढ़ ही रहा है। तो ये सब सारी चीज़ें आप एक दो लाइन में डील कर देंगे जो मैंने ऊपर में समझाया था। उसके बाद एक सबसे बड़ा चीज़ है कि यह जो आंदोलन है धर्मनिरपेक्ष आंदोलन, उस समय का जितना आंदोलन है ना, दो तीन टॉपिक है आप लिख सकते हैं। हिंदू मुस्लिम यूनिटी की बात कोई भी आंदोलन में लिख सकते हैं, धर्मनिरपेक्षता की बात कर सकते हैं, क्योंकि कोई भी आंदोलन उस समय का है उसमें हिंदू मुस्लिम की बात नहीं है। हाँ, कहीं कहीं पार्टीशन अगर देखिए अंग्रेज भड़का देते हैं तो होता है, दोनों में जो समुदाय है दोनों में विभाजन देखने को मिला, कुछ नाराज़गी देखने को मिलता है, लेकिन वास्तव में नाराज़गी है नहीं, फिर एक दूसरे के साथ आते हैं, मिलते हैं और एक यूनिटी बनाने की कोशिश करते हैं। तो यह जो आंदोलन है एक सेकुलर टाइप का आंदोलन है, धर्मनिरपेक्ष तरह का आंदोलन है। तो यह सब पॉइंट आप यहाँ पे लिख सकते हैं। साथ में तिलक यह भी समझाते हैं कि एनी बेसेंट के साथ काम करते हैं। एनी बेसेंट जब होमरूल लीग से जुड़ती हैं तो एनी बेसेंट तो भारत की है नहीं, ये विदेश से आई हुई रहती हैं। तो लोगों को यह भी समझाने की कोशिश करते हैं कि अगर कोई विदेशी आदमी भी आता है और हमारे हित की बात करता है तो उसे हम विदेशी नहीं मानेंगे, वह हमारे लिए पराया नहीं है, वह हमारे लिए अपना है। और यह कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि यह स्टेटमेंट किसका है, तो यह स्टेटमेंट तिलक का है। तिलक होमरूल लीग के दौरान लोगों को समझाते हैं तो यह कहते हैं, स्वशासन को समझाते हैं, होमरूल लीग के बारे में समझाते हैं, तो बताते हैं कि यह हमारी सत्ता होगी, हम इसको अपने तरीके से चलाएंगे और इसमें अगर कोई विदेशी भी आकर योगदान देता है, हमारे साथ मतलब आंदोलन करता है, प्रदर्शन करता है, तो हम उसको, हमारे लिए वो पराया नहीं है। अगर अंग्रेज़ भी हमारे साथ जुड़ जाते हैं तो वो भी हमारे लिए पराया नहीं है। तो यही हम बोलते हैं तिलक की जो नीति है उस समय शुरुआत में विदेशी के प्रति इनकी बहुत कड़ा रुख अख्तियार करते हैं, लेकिन अब जब देख रहे हैं हम 1916 के बाद तो यह इनके रुख में थोड़ी सी नरमी आ जाती है। तो यही है, थोड़ा सा उम्र का असर है और थोड़ा सा परिस्थिति का भी असर है, सारा चीज़ है, लेकिन जो भी है बहुत ही अच्छा है और यह एक आंदोलन को एक नया दिशा देगा। अब हम देखते हैं कि यह आंदोलन 18 के बाद, 1918 के बाद यह दमन की तरफ चला जाएगा। अंग्रेज इसको कुचलना शुरू कर देंगे, क्योंकि यह लोगों में बहुत एक राष्ट्रवाद भरने के काम करेगा, नेशनलिज्म फैलाने का काम करेगा और बड़े लीडर निकलेंगे उस समय। तो यह अंग्रेज इसको दमन करेंगे। तो अंग्रेज इसको क्या करेंगे, याद रखेंगे डेट तेईस जुलाई उन्नीस सौ तेईस जुलाई जो डेट है, इस टाइम में क्या करेंगे अंग्रेज, यह तिलक का जन्मदिन है।
तिलक का जन्मदिन है और इसी दिन आ, इनके जन्मदिन पे शोकॉज नोटिस जारी कर देंगे अंग्रेजी इनके नाम पे, कारण बताओ नोटिस जारी कर देंगे और साथ में इन पर एफ आई आर करेंगे और साठ हज़ार मुचलका जो कहते हैं, मतलब साठ हज़ार बॉन्ड के साथ आप अपना बेल करा सकते हैं, नहीं तो आपको जेल जाना पड़ेगा। तो इसका केस लड़ने के लिए एक पूरे उसमें जो इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग में जो भी बड़े बड़े लीडर हैं, जो भी बड़े बड़े मतलब एडवोकेट हैं, सारे इनका केस लड़ते हैं, तिलक का ए, मतलब केस लड़ते हैं। और इसका जो वकील होते हैं, इस वकील के जो नेतृत्व करते हैं, जो हेड करते हैं, वह होते हैं जिन्ना। जिन्ना इस तिलक के केस को लड़ते हैं और इतना बहादुरी से लड़ते हैं कि इनको बेल दिला देते हैं। और इसी बेल पे तिलक के पक्ष में मुकदमा लड़ा और इनको बाद में बेल मिल जाती है। और इसी को गांधी जी ने यंग इंडिया में, यंग इंडिया में गांधी जी लिखते हैं तो कहते हैं कि यह अभिव्यक्ति की आज़ादी है और तिलक को इसके लिए बधाई देते हैं। तो यही जब भी आप सेडिशन का केस लगता है किसी पे, आ, किसी पत्रकार पे आजकल देख रहे हैं ऐसा शोकॉज नोटिस होता है, तो लोग गांधी का और तिलक का यही सब जो टॉपिक है लोग रिलेट करता है, आर्टिकल में लिखा जाता है कि तिलक को भी जेल में भेजा गया था, सेडिशन का चार्ज लगा था, गांधी पे भी लगा था। तो ये सब चीज़ें आप याद रखेंगे। तो अगर एसे में चाहे जीएस में अगर यह सब टॉपिक लिखने को आए तो आप यहाँ से थोड़ा सा रिलेट कर देंगे। हिस्ट्री का यही पढ़ने का फ़ायदा होता है कि जीएस में आपको बहुत सारा मटेरियल मतलब यहाँ पे आपको कंटेंट मिल जाता है जो आप कहीं भी एसए में यूज़ कर सकते हैं, चाहे जीएस में भी कहीं यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो तिलक का जो जन्मदिन था तेईस जुलाई, इसी दिन शोकॉज नोटिस हुआ और उसके बाद केस इसका लड़ते हैं जिन्ना, जिन्ना जी इनको जिता देते हैं। फिर यंग इंडिया में गांधी जी इस पर आर्टिकल वगैरह लिखते हैं, बधाई देते हैं, ये सब घटना है। इसके साथ एक और घटना होती है, एनी बेसेंट को भी गिरफ्तार कर लिया जाता है, क्योंकि अंग्रेज़ों को पता है कि अगर हमको आंदोलन दबाना है तो नेताओं को गिरफ्तार करना होगा, तो एनी बेसेंट को गिरफ्तार कर लेते हैं। और देखिए तिलक को तो ये मुकदमा में फंसा दिए, एनी बेसेंट को गिरफ्तार कर दिए। अब तिलक को मुकदमे में फंसा दिए तो जिन्ना आए और एक ही दिन में तो हो नहीं गया होगा, एक घटना कुछ दिन चला होगा, तो तिलक अपने में परेशान है, एनी बेसेंट को गिरफ्तार कर लिए, एनी बेसेंट भी परेशान हो गई। तो जब लीडरशिप ही आपका गिरफ्तार हो जाएगा, अपने खुद में परेशान हो जाएगा, तो नीचे जो आपके कार्यकर्ता हैं उनमें एक निराशा जगेगी और हम देखते हैं कि यह आंदोलन एक कहीं ना कहीं दमन की तरफ चला जाएगा, धीरे धीरे कमज़ोर हो जाएगा। एक इसी समय हम देखेंगे कि इस समय बहुत निराश हो जाएंगे एस सुब्रमण्यम।
इनको हमने ऊपर में देखा था जो कि जुड़े हुए हैं या मतलब होमरूल लीग से। यह इनको एक नाइटहुड की उपाधि मिली है, नाइटहुड की उपाधि मिली है। यह नाइटहुड की उपाधि यह लौटा देंगे अंग्रेजों को, ठीक है। यह विरोध प्रदर्शन करेंगे कि अंग्रेज ज़बरदस्ती दमन कर रहे हैं आंदोलन का, तो एस सुब्रमण्यम जो है नाइटहुड की उपाधि लौटा देंगे। यह एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो आप इसको याद रखेंगे। दूसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट है, यह है वैलेंटाइन सिरोल। वैलेंटाइन सिरोल का एक बुक है, कई बार एग्जाम में आपसे पूछा गया है। इनके बुक का नाम है इंडियन अनरेस्ट। यह बीपीएससी में कई बार पूछा गया है कि इंडियन अनरेस्ट कौन लिखा है, तो वैलेंटाइन सिरोल ने लिखा है। इस बुक को इतना क्यों पूछा जाता है, आखिर इस बुक में क्या है? इसी बुक में यह वैलेंटाइन सिरोल लिखेगा इंडियन अनरेस्ट, और यह इस बुक में लिखेगा तिलक के बारे में लिखेगा, और तिलक के बारे में लिखेगा कि भारतीय अशांति का जनक मानेगा। कौन है? तिलक। यह भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि भारतीय अशांति का जनक किसे माना गया है, तिलक को माना गया है। और देखिए यह, यह किसका स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट है, यह स्टेटमेंट है वैलेंटाइन सिरोल का। यह वैलेंटाइन सिरोल अपना बुक लिखता है इंडियन अनरेस्ट, और उसमें लिखता है कि जो तिलक है वो भारतीय अशांति के जनक हैं, और यह बात तिलक को बुरी लगेगी तो इस पे मानहानि का दावा करने के लिए तिलक विदेश जाएंगे। और तिलक जैसे ही पहले तो इंडिया में थे तो अपने मुकदमा में फंसे हैं, और जब अपने मुकदमा से फ्री होंगे तब इस पे मुकदमा करने के लिए विदेश जाएंगे और मानहानि का केस करेंगे। हालांकि उस पे मानहानि के केस वहाँ भी जीत जाएंगे, लेकिन ये जैसे ही विदेश जाएंगे इनका जो लीडरशिप है कमज़ोर पड़ जाएगा। और देखिए एक होता है तिलक का यहाँ लीडरशिप है और नीचे सब कार्यकर्ता है, इनके जाने के बाद कोई और लीडरशिप संभालने वाला व्यक्ति बचा नहीं है। फिर से एनी बेसेंट का भी देखते हैं, टॉप लीडर में एनी बेसेंट है, नीचे कार्यकर्ता है। तो सेकंड लेवल का जो लीडरशिप होता है उस समय क्राइसिस है, और यही दिक्कत है जो टॉप लीडर लीडर जेल में जाता है या कहीं विदेश चला जाता है या गिरफ्तार हो जाता है तो देखते हैं कि आंदोलन पूरा बिखर जाता है। और इसी कारण से जो होमरूल लीग है इसको हम देखेंगे बिखर जाएगा। बाकी जो भी लोग बचेंगे उसको जो भी थोड़े बहुत लोग एक्टिव रहेंगे उसको अंग्रेज पकड़ पकड़ के जेल में डाल देंगे। इसी से यह थोड़ा दमन हो जाएगा इसका। लेकिन जब इसका दमन होते हुए गांधी जी देखेंगे तो उन्होंने all India home rule league बनाने की कोशिश करेंगे और उसके अध्यक्ष बनेंगे वगैरह वगैरह घटनाएं होंगी। तो आज का टॉपिक यहीं पे हम ख़त्म करते हैं। तो अब देखिए इसके बाद हम थोड़ा एक और टॉपिक ले लेते हैं। इसका अगर कंक्लूजन लिखना हो, कंक्लूजन इसका क्या लिखेंगे, देखिए होमरूल लीग जो था, या सबसे पहले अगर आप लिखेंगे तो होमरूल लीग के बारे में लिखेंगे यह क्या था, अपना शासन चलाने का तरीका था, तो लोगों को ये लोग समझाते थे। तो हालांकि इसके कंक्लूजन में लिखेंगे कि होमरूल लीग सफल नहीं हो पाया, हालांकि सफलतम आंदोलन में नहीं कहा जा सकता है इसको, पूरा सफल नहीं हो पाया, लेकिन आ, आप ऐसे देखेंगे कि होमरूल लीग जो था यह आंशिक रूप से सफल रहा, लेकिन स्वशासन की दिशा में यह एक सहयोग देता है जो लोगों को जोड़ने में, हिंदू मुस्लिम यूनिटी में और लोगों के राष्ट्रवाद को बढ़ाने में, कांग्रेस और मुस्लिम लीग से लोगों को जोड़ने में एक बहुत बड़ा योगदान रखता है। तो यही सब घटनाएं जो ऊपर में आपने देखा था उसी कंक्लूजन को थोड़ा सा यहाँ पे राष्ट्रवाद को मजबूती मिला, स्वशासन के लोगों में भावना जगी, हिंदू मुस्लिम एकता बनी, लोग क्षेत्र और जाति के ऊपर उठ के लोग सोचने लगे, ये सब घटना घटनाएं आप लिख के यहाँ पे अपना कंक्लूजन को ड्रॉ करेंगे। ठीक है, फिर से सबसे बड़ी बात इसमें लिख देंगे कि जो कार्यकर्ताओं का मनोबल गिरा हुआ था वह मनोबल को कहीं ना कहीं एक जोश मिला, उम्मीद मिला, जो तिलक के रूप में और एनी बेसेंट के रूप में होमरूल लीग ने आंदोलन के तौर पे बढ़ाया है। ठीक है, यही सब कंक्लूजन लिख देंगे तो आपका आंसर हो जाएगा। और आज का यह क्वेश्चन आपके लिए, all India home rule league के अध्यक्ष कौन थे? हालांकि बहुत हमने कई बार इसको बोल दिया है, बहुत आसान होगा आपके लिए, तो इसका जो भी होगा कमेंट बॉक्स में आंसर लिखेंगे। तो चलिए मिलते हैं कल नेक्स्ट टॉपिक से, और कल से हम स्टार्ट करेंगे गांधी को, हम गांधी का आंदोलन कल से देखेंगे और देखते हैं गांधी जी अब आंदोलन को कैसे कैसे बढ़ा रहे हैं आगे। हमने अब तक दो फेज पढ़ लिया, हमने बताया था आपको कि एक मॉडरेट का फेज है, एक एक्सट्रीमिस्ट का फेज है और एक गांधी का फेज है। देखिए मॉडरेट का फेज था 1885 से 1905, एक्सट्रीमिस्ट का फेज था 1905 से 1919 या 20 या 18 17 जो भी क्या इस टाइम तक था। और इसके बाद का जो फेज आता है वो हम गांधी के बारे में पढ़ते हैं। तो हमने शुरू में ये पढ़ लिया, फिर एक्सट्रीमिस्ट पढ़ लिया, अब हम कल से स्टार्ट करेंगे गांधी वाला फेज। तो कल से हम गांधी वाला टॉपिक स्टार्ट करेंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पढ़ने में बहुत मज़ा आएगा। तो देखिए बात बात में ही वीडियो बहुत लंबा हो गया, तो मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.